हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों IRCTC उसने अपने क्वार्टर सेकंड के नंबर पेश कर दिए, जो पूरे मार्केट को दोस्तों बेसब्री से इंतजार था। ठीक है, तो आज हम देखने वाले हैं दोस्तों किस प्रकार से IRCTC ने अपने क्वार्टर सेकंड के नंबर पेश किए हैं और इसको देखते हुए आगे फ्यूचर का क्या मोमेंटम देखने को मिलने वाला है। तो चलिए फटाक से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक और चीज़ मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आप लोगों के लिए बेहतरीन दोस्तों जो स्विंग ट्रेड का वीडियो है उसका लिंक दिया हुआ है, जाइए उस लिंक पे क्लिक करिए, उस वीडियो को वॉच करिए और टेक्निकल रीज़न भी अच्छा खासा सीखिए और कल के डेट में अच्छा खासा प्रॉफिट भी निकालिए। तो चलिए दोस्तों फटाफट से चलते हैं अब डायरेक्टली उस ऑफिशियली पीडीएफ के ऊपर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो डेट आपके सामने, ठीक है, लोगो आपके सामने, Indian railway catering and tourism corporation limited. ठीक है, तो नीचे चलते हैं और डायरेक्टली दोस्तों हम रिजल्ट के ऊपर आ जाएंगे। ठीक है, रिजल्ट की अगर मैं बात करता हूं दोस्तों तो सिस्टमेटिक वही है, लेकिन दोस्तों जो अमाउंट है वो है लैख में। ठीक है, सिस्टमेटिक फॉर्मेट वही जमा हुआ है, आपको मैं एक बार और बता देता हूं। ठीक है, सितंबर 20, ठीक है, ठीक है, एक साल पहले का रिजल्ट, जून 21, तीन महीने पहले का रिजल्ट और अभी का रिजल्ट। ठीक है, quarter second, quarter first, quarter second, इस प्रकार से ये फॉर्मेट जमा हुआ है। ठीक है, तो बहुत अच्छी तरीके से हम एनालिसिस करने वाले हैं दोस्तों पूरा डिटेल में, तो आप लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, नंबर देख के ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, क्योंकि सिचुएशन अभी पूरे मार्केट की डामाडोल है, किसके कारण? क्वार्टर सेकेंड के नंबर के कारण। ठीक है, ये सिचुएशन सभी आपको पता है, लेकिन आपको खुश भी ज़्यादा नहीं होना है, ठीक है, ना ही ज़्यादा पैनिक होना है, एकदम मीडियम में चलना है, लेकिन जो भी डिसीजन है उसको अपन क्लियर जरूर करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले देख लेते हैं दोस्तों रेवेन्यू फॉर ऑपरेशन। ठीक है, तो दोस्तों रेवेन्यू फॉर ऑपरेशन से कितना इनकम हुआ है दोस्तों इनको, जो मेन बिजनेस है इनका, वहां से दोस्तों चालीस हज़ार चार सौ तिरानवे का, कितना दोस्तों चालीस हज़ार चार सौ तिरानवे का, ये दे ध्यान रखिए। ठीक है, चालीस हज़ार चार सौ तिरानवे का इस क्वार्टर में। ठीक है, जून क्वार्टर में हुआ था दोस्तों चौबीस हज़ार, कितना चौबीस हज़ार तीन सौ छत्तीस का। ठीक है, चौबीस छत्तीस भी लिख दूंगा तो आप समझ जाइए, कोई दिक्कत नहीं, चौबीस हज़ार तीन सौ छत्तीस का। और सितंबर 2020 में दोस्तों कितना हुआ था इनको रेवेन्यू, आठ हज़ार आठ सौ पचपन का, मतलब आठ हज़ार आठ सौ पचपन लाख आप बोल सकते हो, इधर बोल सकते हो आप चालीस हज़ार चार सौ तिरानवे लाख, इधर बोल सकते हो चौबीस हज़ार तीन सौ छत्तीस लाख का प्रॉफिट। ठीक है, अदर इनकम की अगर मैं बात करता हूं तो अदर इनकम भी दोस्तों कोई उतना इंटरेस्टिंग नहीं है। ठीक है, तो ऊपर नीचे भी होगा तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ टोटल रेवेन्यू की, तो टोटल रेवेन्यू दोस्तों इस क्वार्टर में होते देखने को मिल रहा है कितना, बयालीस हज़ार एक सौ पाँच लाख का। कितना, बयालीस हज़ार एक सौ पाँच लाख का, ठीक है। जून क्वार्टर में था, मतलब क्वार्टर फर्स्ट में था दोस्तों पच्चीस हज़ार सात सौ चौरानवे लाख का, ठीक है। और उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ सितंबर बीस की, तो वहाँ पर था दस हज़ार आठ सौ बहत्तर लाख का। तो अगर मैं इसको दोस्तों क्वार्टर टू क्वार्टर कंपेयर करता हूँ, ईयर टू ईयर कंपेयर करता हूँ दोस्तों, तो एकदम धमाका देखने को मिल रहा है यहाँ पर, ठीक है। देखिए कंपनी ने बिजनेस तो अच्छा किया, लेकिन अभी खर्चा तो दौड़ा ही नहीं। अभी दोस्तों यहाँ पर तो नंबर की शुरुआत हुई है, देन उसके बाद ये नहीं, बहुत सारी कंपनियाँ क्या करती है पीछे मुड़ के देखते ही नहीं कि खर्चा कितना हो रहा है, ठीक है, करते जाती है बिजनेस को एक्सपेंड करने में, ग्रोथ करने में, और आखिरी में पता चलता है कि दोस्तों इतना खर्चा हो गया, प्रॉफिट कुछ पता ही नहीं, लॉस में चलेगा। बहुत कंपनी ऐसी भी होती है, लेकिन कोई कंपनी ऐसी भी होती है जो प्रॉपर ध्यान रख के चलती है। अब देखते हैं आईआरसीटीसी का जो रे, रे, रेवेन्यू तो अच्छा आया है, अब एक्सपेंसेस कितना आया। एक्सपेंसेस में तो आपको पता है कि कंपनी का पूरा मेंटेनेंस चार्ज होगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एम्प्लॉय के सैलरी और जो टूरिज़्म का खर्चा रहता है वो, ठीक है, फाइनेंशियल कॉस्ट और बहुत सारे खर्चे रहते हैं दोस्तों, उनकी पूरी लिस्ट यहाँ पर बनी हुई है। तो देखिए इस क्वार्टर में बयालीस हज़ार एक सौ पाँच का प्रॉफिट हुआ है, तो ये पूरे खर्चे की लिस्ट है, ठीक है। और ये खर्चा टोटल मिला के कितना हुआ दोस्तों, बीस हज़ार सात सौ सैंतीस का, कितना, बीस हज़ार सात सौ सैंतीस का खर्चा हुआ है। उसके बाद जून क्वार्टर में प्रॉफिट था पच्चीस हज़ार सात सौ चौरानवे का, जब दोस्तों इनको खर्चा कितना हुआ था चौदह हज़ार छः सौ छियासी का, ठीक है। उसके बाद अगर हम देखते हैं दोस्तों यहाँ पर कंपनी को दोस्तों प्रॉफिट हुआ, रेवेन्यू हुआ था कितना, दस हज़ार आठ सौ बहत्तर का, और यहाँ पर खर्चा हो गया था दोस्तों कितना, दस हज़ार चार सौ इकतालीस का, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों खर्चे के नंबर की, तो बहुत अच्छी तरीके से कंपनी ने क्या किया, अपने खर्चे को बचा के चलिए, ठीक है। खर्चे को बचा के चली मतलब दोस्तों जो लास्ट सितंबर में हुआ था, मतलब दोस्तों सितंबर 20 में जिस प्रकार से खर्चा हुआ था, अगर हम उसको परसेंटेज वाइज कंपेयर करें तो बहुत कम परसेंट यहाँ पर दोस्तों खर्चा होते देखने को मिला है आईआरसीटीसी के तरफ से। तो हमारे लिए ये बहुत बढ़िया नंबर देखने को मिल रहे हैं। देन उसी के बाद अगर मैं बात करता हूँ, उसके बाद अगर आप देखेंगे दोस्तों तो उसके बाद नेट प्रॉफिट आ जाता है। अभी नेट प्रॉफिट आया है, ठीक है। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो नेट प्रॉफिट कितना है दोस्तों, एक बार आपको फिर से लिख के बता देता हूँ, इक्कीस हज़ार दोस्तों तीन सौ अड़सठ का, कितना, इक्कीस हज़ार तीन सौ अड़सठ का अभी के क्वार्टर में, ठीक है। ये वाला क्वार्टर था जून का, इसमें था कंपनी को दोस्तों ग्यारह हज़ार एक सौ सात का प्रॉफिट, कितना, ग्यारह हज़ार एक सौ सात का प्रॉफिट। और दोस्तों सितंबर बीस में था मात्र चार सौ इकतीस का, कितना, मात्र चार सौ इकतीस का प्रॉफिट था। लेकिन दोस्तों वहाँ पर एक सबसे बड़ा रीज़न था जो था दोस्तों एक्सपेंसल आइटम, ठीक है, मतलब जो एक्स्ट्रा इनकम होती ना वो भी यहाँ पर जोड़ा गया था। यही तो सबसे बड़ा मुद्दा है दोस्तों रिजल्ट देखने में। दोस्तों रिजल्ट नंबर तो कोई भी पढ़ लेता है, लेकिन यहाँ पर ये चीज़ ऐड करना बहुत मुश्किल होता है। तो यहाँ पर अगर देखें तो जो एक्सपेंसल आइटम का प्रॉफिट ऐड हुआ है वो कितना हुआ दोस्तों, बयालीस, कितना बयालीस छत्तीस और 400 पहले का, मतलब 431 पहले का, तो टोटल मिला के कितना हो गया छियालीस छः सौ सड़सठ, छियालीस छः सौ सड़सठ का नंबर यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। ये अदर से इनकम आया है दोस्तों। अगर इसको हटा दे तो नेट प्रॉफिट तो मात्र 431 का देखने को मिल रहा है। कब? सितंबर 2020 के क्वार्टर में। बाकी अगर बात करते हैं दोस्तों तो सितंबर 2021 के क्वार्टर में कुछ भी नहीं है, ठीक है, नील है, और जून में भी ये नील देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो अब उसके बाद अगर देखें तो कंपनी को दोस्तों फिर टैक्स भी पे करना पड़ता है, मतलब प्रॉफिट यहाँ पर जुड़ के एक बार फिर से लिखाया गया है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाले क्वार्टर का तो सेम प्रॉफिट वही देखने को मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर तो जुड़ा है, ठीक है, यहाँ पर जुड़ा है। तो उसके बाद आप कम गवर्नमेंट, गवर्नमेंट को भी टैक्स देना पड़ता है। अभी तो पचास परसेंट हिस्सा लेने आ गई थी, खैर जैसे तैसे करके समझाया गया उनको, ठीक है, और फिर उनको जो उनकी बात थी उनको वापस लिया गया। अब यहाँ पर गवर्नमेंट टैक्स तो लेती है, इनसे क्या सबसे लेती है, ठीक है। तो अब देखते हैं, अब पीछे से शुरुआत करते हैं, ठीक है। सितंबर 20 की, ये सितंबर मतलब सितंबर 20 की अगर मैं बात करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर कंपनी के पास रेवेन्यू कितना था, बत्तीस तिरसठ का, कितना, बत्तीस तिरसठ का। यहाँ पर था दोस्तों जून क्वार्टर में कितना था, बयासी बावन, ठीक है, बयासी बावन। अब यहाँ पर था दोस्तों कितना, पंद्रह हजार आठ सौ सत्तावन का। ये देखिए कितना खतरनाक तरीके से हमें ये नंबर देखने को मिल रहे हैं। अगर मैं इसको करोड़ में बात करता हूँ तो ये है दोस्तों बत्तीस करोड़, ठीक है, ये है दोस्तों बयासी करोड़ और ये है दोस्तों एक सौ अट्ठावन करोड़। मतलब दोस्तों ये जो प्रॉफिट है ना, लगभग अगर आप बात करोगे तो दस गुना तो बढ़ते देखने को मिल रहा, दस गुना से ज़्यादा ही होगा, ठीक है। रेवेन्यू भी काफ़ी खतरनाक निकला है, ठीक है। उसके बाद प्रॉफिट भी जो नेट है वो भी काफ़ी खतरनाक निकलते देखने को मिल रहा है। मतलब सभी जगह अगर देखा जाए तो बल्ले बल्ले होते देखने को मिल रही है दोस्तों IRCTC के और उनके शेयर होल्डर के लिए। आप देखिए जो आपका सत्तर परसेंट था घबराने का चांस, ठीक है, वो गिर के लगभग चालीस परसेंट पे आ जाना चाहिए, ठीक है। अभी तो मैं चालीस परसेंट भी कम कर दूंगा। आप घबरा रहे होंगे कि नंबर कैसे आएंगे, क्या होगा, कल किस प्रकार से मोमेंटम करेगा, ठीक है। अब नंबर अच्छे आ गए तो अब आपको चालीस परसेंट ही घबराना चाहिए, ठीक है, तीस परसेंट कम हो जाना चाहिए क्योंकि नंबर अच्छा है। अभी ईपीएस भी देखेंगे, ईपीएस की अगर मैं बात करता हूँ तो देखिए ये है अर्निंग पर शेयर, ठीक है। ईपीएस की अगर मैं बात करता हूँ तो दो रुपये चार पैसे का प्रॉफिट था कब, सितंबर बीस में, ठीक है। जून में पंद्रह पाँच रुपये सोलह पैसे का, ठीक है, और अभी नौ रुपये इक्यानवे पैसे का। अभी आप ईपीएस को भी देख के अनुमान लगा सकते हो, लगभग ईपीएस भी पाँच गुना बढ़ते देखने को मिल रहा है, ठीक है।
और उसी के बाद दोस्तों जो सबसे बड़ा मेन मुद्दा है दोस्तों, कैटेगरी वाइज, कैटेगरी वाइज क्या प्रॉफिट निकला है, ये सबसे बड़ा मुद्दा आपको कि किस प्रकार से बिजनेस हमारे देखने को मिल रहा है। अब देखिए ये है, ये भी वैल्यू लेक में है। तो सेगमेंट में दोस्तों सबसे पहले आ जाता है कैटरिंग, ठीक है। कैटरिंग की अगर मैं बात करता हूं तो कैटरिंग के नंबर भी दोस्तों एकदम धमाकेदार देखने को मिल रहे हैं। आप कंपेयर करेंगे, सितंबर 20 में 1716 का था, जून 21 में दोस्तों 5671 का था और अभी 7136 का रेवेन्यू निकलते देखने को मिल रहा है कैटरिंग में। रेल नियर की अगर मैं बात करता हूं उसमें भी धमाकेदार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, ठीक है। इंटरनेट टिकट जो मेन बिजनेस है, इंटरनेट टिकट, इसमें दोस्तों कितना प्रॉफिट मतलब रेवेन्यू जनरेट होते देखने को मिल रहा है, 26,530 का इस क्वार्टर में, 26,530 का, ठीक है। उसके बाद अगर यहाँ पर राउंड फिगर में पकड़ता हूँ जून क्वार्टर में तो 15,000 का था और सितंबर 2020 में 5,829 का था। लगभग यहाँ पर भी दोस्तों 5 से 6% की बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, ठीक है। अगर आप कंपेयर करोगे परसेंटेज में तो खतरनाक तरीके से दोस्तों ऑनलाइन टिकट में यहाँ पर प्रॉफिट होते देखने को मिल रहा है दोस्तों, किसको, IRCTC को। और टूरिज्म, टूरिज्म की अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर भी बहुत अच्छे नंबर देखने को मिल रहे हैं, 2706 का रेवेन्यू, ठीक है। उसके बाद अगर जून क्वार्टर को कंपेयर करता हूँ तो वहाँ पर 741 का था और सितंबर 20 में 385। मतलब दोस्तों सभी सेगमेंट में यहाँ पर क्या हुआ है दोस्तों, फाड़ के रख दिया है, सभी सेगमेंट ने फाड़ के रख दिया। तो हमारे लिए ये बहुत अच्छी बात देखने को मिल रही है। मतलब सभी सेगमेंट जो है ना दोस्तों IRCTC के अब दौड़ने लगे। मतलब दोस्तों अब आप लोगों को डरने की ज़रूरत नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सबसे पहली बात तो ये है, जहां आप 40% अब घबरा रहे थे वो दोस्तों अब 20% पे आ जाना चाहिए, ठीक है, 20% पे आ जाना चाहिए। अब कोई प्रॉब्लम आप लोगों को नहीं है। अब मैं स्टॉक का परफॉर्मेंस दिखाता हूँ आज का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो Indian, Indian railway and catering tourism corporation का परफॉर्मेंस आठ सौ छप्पन रुपये का प्रॉफिट, ठीक है, मतलब करंट प्राइस, प्रॉफिट नहीं, क्योंकि मेरे को याद ही आ गया क्योंकि हमारे पोर्टफोलियो में जो स्टॉक है वो काफ़ी अच्छे एवरेज प्राइस है। जब स्प्लिट हुआ तो आप लोगों के भी काफ़ी अच्छा खासा परफॉर्मेंस होगा। प्रीवियस क्लोज था 845, ओपन हुआ 874, हाई लगाया दोस्तों 885 और लो लगाया 809। मतलब वॉलेटिलिटी तो दोस्तों इसमें फिर भी हमें देखने को मिलेगी, ठीक है। बाकी रिटर्न तो आपको पता है कि रिटर्न सीधा यहाँ पर देखा है, लगभग साढ़े चार सौ परसेंट का रिटर्न इसने अपने शेयर होल्डर को दिया है। नीचे भी अगर आप देखेंगे तो आप देख सकते हो दोस्तों प्रॉफिट में काफ़ी तीन सौ छियासी परसेंट का जंप होते देखने को मिल रहा है, रेवेन्यू में तीन सौ सत्तावन परसेंट का जंप होते देखने को मिल रहा है। उसके बाद ईपीएस को अगर नज़र डालोगे तो ईपीएस में भी 28 से 29 परसेंट का जंप होते देखने को मिल रहा है। मतलब दोस्तों IRCTC ने अपने शेयर होल्डर को यहाँ पर खुश कर दिया। तो जहाँ आप 20 परसेंट घबरा रहे थे वहाँ बस आप 5 परसेंट ही रखना, 5 परसेंट इसने, क्योंकि दोस्तों सिचुएशन जो भी हो संभलने का मौका मिले, मतलब 95 परसेंट आप IRCTC से खुश रहना, ठीक है। अब परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। क्वार्टर सेकंड नंबर भी बहुत शानदार, हो सकता है कि एस्टिमेट को भी बीट किया हो एक्सपर्ट के, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जो आप देखेंगे सेगमेंट वाइज प्रॉफिट वो भी एकदम धमाकेदार देखने को मिल रहा है, ठीक है। और आपकी पोजीशन प्रॉफिट में देखने को मिल रही है, साथ में जो स्प्लिट का क्वांटिटी था वो भी आपके डीमेट में आ चुका है। तो अब आप लोगों को घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ना ही कुछ गलत कदम उठाने की ज़रूरत है। हाँ, अगर IRCTC से रिलेटेड कुछ भी चीज़ें पूछना है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, प्रॉपर आपकी कमेंट का रिप्लाई दिया जाएगा, ठीक है। तो ये था दोस्तों IRCTC के ऊपर हमारा अपडेट, क्वार्टर सेकंड के नंबर के ऊपर अपडेट। ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे हम आप लोगों के लिए इसी प्रकार का अपडेट लाते रहते हैं। तो thank you दोस्तों।